हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स, सारे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए यह वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ये जानते हैं नई UGC की नई गाइडलाइन के बारे में। तो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग आ चुके हैं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की वेबसाइट पर, जिसको एमएचआरडी डिपार्टमेंट द्वारा एक बड़ा काम सौंपा गया था, जिस काम के ऊपर यूनिवर्सिटी के लाखों छात्र छात्राओं का भविष्य टिका हुआ है। जैसा कि सारे स्टूडेंट आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार ने यूनिवर्सिटी की परीक्षाओं को रद्द कर दिया है और final decision university grant commission की नई गाइडलाइन पर थोप दिया है। अब ये नई गाइडलाइन किस प्रकार स्टूडेंट को प्रमोट करती है, किसे किसे प्रमोट करती है, क्या प्रमोशन का आधार मानती है, ये इसलिए यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए ये वीडियो और ये नई गाइडलाइन सब इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो चलते हैं, थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, आपको कुछ दिख रहा होगा, we will be back shortly, we are undergoing maintenance. Due to website maintenance you are seeing this page. We are working hard to upgrade this website. We apologize for inconvenience. तो फ्रेंड्स ये देखिए, नई गाइडलाइन फाइनली इस वेबसाइट पर यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यानी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की वेबसाइट पर अपलोड होने ही वाली है, इसीलिए ये अंडर मेंटेनेंस वेबसाइट चल रही है। तो फ्रेंड्स आप वेट करिएगा, जैसे ही ये नई गाइडलाइन यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यानी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की वेबसाइट पर अपलोड हो जाएगी, तुरंत आपके पास वीडियो आ आएगा सबसे पहले। तो फ्रेंड्स अगर चैनल को सब्सक्राइब किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि पता चल जाए कि आखिर में किस आधार पर आपको प्रमोशन दिया जाएगा, उसका आधार क्या है, क्या ट्वेल्थ के आधार पर दिया जाएगा या आपको इंटरनल के बेसिस पर दिया जाएगा या आपको प्रमोशन लास्ट ईयर के आधार पर दिया जाएगा। तो आखिर में जो उत्तर प्रदेश सरकार ने यूजीसी ग्रांट कमीशन यानी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की नई गाइडलाइन के आने के बाद ही फैसला, औपचारिक फैसला बाकी रखा है। तो ये बहुत डिपेंड करता है उत्तर प्रदेश की सभी यूनिवर्सिटी के लाखों छात्र छात्राओं के लिए। तो फ्रेंड्स बने रहिए चैनल के साथ और जैसे ही आप भरोसा रखें, जैसे ही नई गाइडलाइन जारी की जाएगी आपके पास सबसे पहले वीडियो आएगा। तो फ्रेंड्स फाइनली ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा उस पर क्लिक करिएगा, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जैसे कि जैसे ही कोई नई गाइडलाइन आए आपके पास तुरंत वीडियो आ जाए। Thanks for watching and subscribe my channel.